Half Life Period के बारे में बात करते हैं। हमारे पास Half Life Period क्या होता है जी? ये हमारे पास वो टाइम पीरियड होता है, बेसिकली वो टाइम होता है जो हमारे पास जो है आ, कोई भी रिएक्शन हो रहा हो और उसको कन्वर्ट कर दे 50% ऑफ reactant को जो है वो क्या कर दे, कन्वर्ट कर दे हमारे पास प्रोडक्ट्स में, ठीक है। तो हम कहते हैं 50% पीछे हमारे पास reactant रह गया है और बाकी सारा का सारा हमारे पास क्या हो गया जी, प्रोडक्ट में चेंज हो गया, ठीक है। रिमेनिंग हमारे पास 50% चीज़ रह गई। जिस तरह हम अगर लें एन टू ओ फाइव की एग्जांपल, ठीक है, हमारे पास एन टू ओ फाइव है और ये हमने क्या लिया था जी, इनिशियली हमने point one mole पर डी एम क्यूब लिया, ये मैं इसकी कॉन्सेंट्रेशन लिख रही हूँ, ठीक है। उसके बाद हमने क्या देखा कि 45 डिग्री सी पे हमारे पास कुछ टाइम के बाद, यानी कि कितने टाइम के बाद, 24 मिनट्स के बाद, यहाँ पर हम लिखते हैं आफ्टर 24 मिनट्स हमारे पास क्या हो जाता है, ये कन्वर्ट हो जाता है 0.05 मोल्स में, ठीक है। यानी कि है हमारे पास ये एन टू ओ फाइव ही, लेकिन कन्वर्ट हो गया है 0.05 मोल पर डी एम क्यूब के अंदर, ठीक है, आधा रह गया ना, ठीक है। तो 50% हमारे पास इसकी क्वांटिटी जो है वो चेंज होगी, पीछे हमारे पास 50% ये रह गया है और बाकी सारा हमारे पास डिकम्पोज होके प्रोडक्ट में चेंज हो गया। उसके बाद दोबारा से 24 मिनट्स ही, यानी कि अगर हम इसकी इस तरह से देखते हैं कि पहले 24 मिनट्स में आधा रह गया था, उसके बाद हम देखते हैं कि सेकेंड हाफ लाइफ जो हमारे पास आती है वो 48 मिनट्स इसकी आ जाती है। 48 मिनट्स बाद हमारे पास क्या होता है, यानी कि <clears throat> शुरू से अगर हम देख रहे हैं तो 48 मिनट बाद हमारे पास टाइम के बाद ये जो है वो कितना रह जाता है, एन टू ओ फाइव हम लिखते हैं एन टू ओ फाइव, इसकी क्वांटिटी हमारे पास रह जाती है point zero two five mole पर डी एम क्यूब। तो इस तरह से हमने देखा कि इससे भी आधी अमाउंट रह गई है, तो ये हाफ लाइफ हमारे पास एक और आ गई जो कि सेकेंड हाफ लाइफ है। उसके बाद अगेन जब शुरू से हम टाइम चूंकि नोट कर ही रहे हैं तो 72 मिनट्स बाद हमारे पास क्या होता है जी, जब हम शुरू से देखते हैं 72 मिनट गुजर गए हैं तो अब इसकी भी आधी क्वांटिटी हमारे पास एन टू ओ फाइव की रह जाएगी और वो कितनी होगी, वो होगी पॉइंट हमारे पास zero one two five mole पर डी एम क्यूब। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे टाइम गुजरता जा रहा है हमारे पास इसकी क्वांटिटी जो है वो कम होती जा रही है, यानी कि हमारे पास डिकम्पोज होता जा रहा है, ठीक है। इसी तरह से जब हम यूरेनियम ले लेते हैं, यूरेनियम हमारे पास क्या है जी, 235 हम पिक कर लेते हैं और यहाँ पर इसका जो है एटॉमिक नंबर 92 होता है।
तो हमारे पास ये होता है कि 710 मिलियन ईयर्स के बाद ये आधा रह जाता है। अगर हमने शुरू में 1 केजी लिया था, पिक किया था 1 केजी, तो 710 मिलियंस के बाद ये क्या होगा, 710 मिलियन ईयर्स के बाद ये आधा रह जाएगा, ठीक है। यानी कि अगर हमने शुरू में 1 केजी इसका लिया था तो हमारे पास इतने ईयर्स बाद हमारे पास ये 0.5 केजी रह जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि हाफ लाइफ वो टाइम पीरियड होता है जो किसी भी हमारे पास reactant को 50% रहने देता और बाकी 50% जो है वो हमारे पास डिकम्पोज हो जाता है या हम कहते हैं डिसइंटीग्रेट हो जाता है, इस तरह से, ठीक है। अब हमने फर्स्ट ऑर्डर रेट इक्वेशन यहाँ पर देखी थी, अगर हम देखें, ठीक है, यहाँ पर हमारे पास मौजूद है, हम इसी को लेकर चलते हैं, यानी कि इस, ये जो हमने लिखा है टाइम, ठीक है, इस तरह से हम ले लेते हैं। Half Life Period के लिए हमने जो है फर्स्ट और सेकंड और थर्ड ऑर्डर के लिए हम यहाँ पर लिखेंगे। तो इसके लिए फर्स्ट ऑर्डर के लिए हम जो है देख लेते हैं, इक्वेशन हमारे पास ये है L N of A naught over A, ठीक है। ए नॉट हमारे पास इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन है, ठीक है, इसको हम स्मॉल ए भी पुट कर सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, इधर स्मॉल ए पुट कर सकते हैं, इसकी जगह हम लिख देते हैं स्मॉल ए, ठीक है, इस तरह से आ गया। और ए जो है, कैपिटल ए जो हमें नजर आ रहा है, ये टाइम इंटरवल गुजरने के बाद की कॉन्सेंट्रेशन है, तो इसको हम ए माइनस एक्स रिप्रेजेंट कर देते हैं, ठीक है। अब इसमें ये जो x है ना, ये हमारे पास क्या होता है जी, ये तो हमारे पास इस a से हम कहते हैं कि हाफ रह गया है ना, ठीक है। तो हम क्या कहते हैं, x जो है वो हमारे पास वो है जो क्या रह गया है, आधा रह गया है। तो इस तरह से हम अगर ये पुट करते हैं तो हम रीअरेंज कर लेते हैं अपनी इक्वेशन को, 1 over k log natural a over a minus a by two, ठीक है, ये आ जाएगा। अब हम जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास कुछ इस तरह से आएगा। तो इसको अगर हम सिर्फ देखें तो एलसीएम के अकॉर्डिंग मैं इसको अगर साइड पे यहाँ पर एक बॉक्स में हम जो है सॉल्व कर लेते हैं, जब हमारे पास नीचे 2 है तो हम एलसीएम ले लेते हैं 2 का, ये 2 इससे मल्टीप्लाई होगा, 2a माइनस ए हमारे पास आ जाएगा। तो 2a में से जब a हम निकालेंगे तो a by two आएगा, तो नीचे हमारे पास क्या आ गया, a by two. तो हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं, time period is equals to 1 over k। हमें इसके साथ अब जो है, क्योंकि हमने x की वैल्यू a by two put कर दी ना, तो इधर हमें हाफ लाइफ लिखना पड़ेगा, t हाफ से रिप्रेजेंट करते हैं हम इस तरह से, और उसके बाद L N a over a by two, ठीक है।
अब हमारे पास क्या है जी, डिवीजन पे डिवीजन हो रही है, यानी कि टू अगेन नीचे आ रहा है। तो ये जब डिवीजन पे हमारे पास एक और डिवीजन हो रही हो तो ये टू ऊपर चला जाएगा। हम इसको किस तरह से लिखते हैं, चलें हम इधर ही बता देते हैं कि ये हमारे पास टू नीचे से ख़त्म हो जाएगा और टू जो है वो हमारे पास यहाँ ऊपर चला जाएगा, ठीक है। और ये ए कट ऑफ हो जाएगा इस ए से, तो इस तरह से हमारे पास आ जाएगा T half is equals to one over K log natural of two. तो हम लॉग नेचुरल ऑफ टू ले लेते हैं, तो हम यहाँ देखते हैं टू और फिर हम इसका लॉग नेचुरल लेंगे तो हमारे पास आता है पॉइंट सिक्स नाइन थ्री, ठीक है। तो हम इसको लिख देते हैं, हमारे पास क्या आया पॉइंट सिक्स नाइन थ्री। तो टी हाफ लाइफ जो फर्स्ट ऑर्डर की हमारे पास आ जाएगी वो आएगी वन ओवर के इंटू पॉइंट सिक्स नाइन थ्री, ठीक है। ये आ गया हमारे पास। अब हम इसको क्या करते हैं जी, हम इधर भी लिख सकते हैं, तो हम इसको ऊपर से सारा मिटा देते हैं और हम वन से जब मल्टीप्लाई हो रहा है तो हम इसको क्या लिख देते हैं यहाँ पर पॉइंट सिक्स नाइन थ्री। तो इस तरह से हमने देखा कि फर्स्ट ऑर्डर की हमारे पास टी हाफ लाइफ जो है वो किसके इक्विवेलेंट आती है, इक्वल आ जाती है point six nine three over rate constant of first order, ठीक है। अब सेकेंड ऑर्डर की हमारे पास क्या आती है जी, इसको हम देख लेते हैं। हमारे पास टी हाफ लाइफ जो कैलकुलेशन से हमारे पास आती है सेकेंड ऑर्डर की, वो आ जाती है वन ओवर के ए, ठीक है, इस तरह से। और थर्ड ऑर्डर की यहाँ पर चले हम लिखते चले जाते हैं। फर्स्ट ऑर्डर के लिए हम यहाँ पर साइड पे लगा देते हैं इसके इधर वन और इसके लिए इधर टू लगा देते हैं ताकि हमें याद रहे कि सेकेंड ऑर्डर की है। और थर्ड ऑर्डर के लिए हमें क्या देखना पड़ेगा, ये हाफ लाइफ हमने रिप्रेजेंट की और थर्ड ऑर्डर के लिए हमने थ्री लिख दिया, ये इक्विवेलेंट हो जाएगी वन, यहाँ पर हमारे पास क्या आ जाएगा वन पॉइंट फाइव, ये भी कैलकुलेटेड इसी तरह से है। रेट इक्वेशन हमारे पास थर्ड ऑर्डर की होती है, उस पर हम कैलकुलेशंस करते हैं, रेट कांस्टेंट आ जाता है थर्ड ऑर्डर का और हमारे पास जो एक ही कॉन्सेंट्रेशन, कॉन्सेंट्रेशन होती है उसका स्क्वायर। अगर हम जनरल इसका फार्मूला रिप्रेजेंट करना चाहें तो हमारे पास क्या आ जाता है जी, T half life of any order जो हमारे पास होती है उसके लिए हम एन लिख देते हैं, वो हमारे पास जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है किसके जी, one over A N minus one. First order की अगर देखें तो हमारे पास तो बिल्कुल इसके हाफ लाइफ में हमारे पास एक ही कॉन्सेंट्रेशन आ ही नहीं रही, तो इसका मतलब यह है इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन के ऊपर हमारे पास half life period of first order depend ही नहीं करता, ठीक है, उसका उससे कोई ताल्लुक नहीं होता कि फर्स्टली हमने उसकी कंसंट्रेशन ली कितनी है। जबकि सेकंड और थर्ड में हमारे पास इसकी जो है ए की कंसंट्रेशन इनिशियल कंसंट्रेशन आ रही है, ठीक है। तो इस तरह से अगर फर्स्ट हम यहाँ पुट करें वन माइनस वन करेंगे तो जीरो, तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पर क्या आ जाएगा, वन ओवर ए ज़ीरो। तो इस तरह से हम देखते हैं कि क्या होगी, ए की पावर ज़ीरो हो रही है, मतलब उसकी कॉन्सेंट्रेशन नीड नहीं है यहाँ पर फर्स्ट ऑर्डर के लिए, उसके हाफ लाइफ के लिए, जबकि सेकेंड और थर्ड में हमारे पास आ रही है। तो इस तरह से जनरल हमने जो इसकी हाफ लाइफ की जो है रिलेशनशिप देखी है कॉन्सेंट्रेशन के साथ, वो एन माइनस वन होती है, यानी कि उसके ऑर्डर से वन माइनस कर दिया जाता है तो हमारे पास half life period of any order chemical reaction का आ जाता है। ठीक है, तो ये है Half Life Period.